Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. November month की शुरुआत हो चुकी है और नवंबर मतलब सर्दियों की शुरुआत हो जाना। अभी आपको ठंड नहीं लगेगी, लेकिन आपके जो Plantss हैं उनकी ग्रोथ अब स्लो हो जाएगी, जैसे कि हमने आपको पहले भी कई वीडियोस में बताया है। लेकिन हमारे कुछ व्यूअर्स नए भी रहते हैं, इसीलिए हर बार बताना पड़ता है। तो अभी सर्दियों में जो जो Plantss ग्रोथ बंद करेंगे उनकी ये लास्ट फ्लावरिंग चल रही होगी। बहुत से लोगों के यहाँ फूल आने बंद भी हो गए होंगे, तो उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। अब ये हमारा अलामांडा का plant है जिसमें आपको काफ़ी सारे फूल दिखाई दे रहे होंगे, कलियां भी हैं और पत्तियां भी हैं, लेकिन इसकी पत्तियां दिन ब दिन पीली होकर गिरती जा रही हैं, झड़ती जा रही हैं और टहनियाँ बिल्कुल खाली हो गई हैं पत्तियों से, जो नीचे नीचे की टहनियाँ हैं। लेकिन इसमें फिर आपको बता दें कि परेशानी की कोई बात नहीं है, अभी बहुत से Plantss की जो पत्तियां हैं वो सभी झड़ जाएंगी, फूल आना बंद हो जाएगा। तो अभी हमारे पास एक कमेंट काफ़ी आता है कि क्या हम अपने Plantss की कटाई छटाई कर दें, यानी कि ट्रिमिंग या प्रूनिंग कर दें अपने Plantss की, क्योंकि अब उन पर से पत्तियां झड़ चुकी हैं। बहुत से लोगों के यहाँ अपराजिता के पत्तियां भी बिल्कुल झड़ गई हैं। तो इस बारे में मुझसे कमेंट बॉक्स में भी पूछा गया है और रियल में भी मुझसे पूछा गया है कि क्या अब हम अपने Plantss की कटिंग या प्रूनिंग कर दें। तो आप ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि अभी क्या है, अभी ग्रोथ सीजन रुका है, तो जो जितनी भी टहनियाँ हैं उनमें अभी हरापन है, तो धीरे धीरे वो नीचे की तरफ को सूखना शुरू होती जाएंगी। जो ड्राई होंगी वो ड्राई हो जाएंगी और जो अपनी ग्रोथ रोक देंगी वो वहीं की वहीं रुक जाएंगी और वो नहीं सूखती हैं, वो हरी ही रहती हैं। इसीलिए अभी कटिंग नहीं करनी है आपको। कटिंग या प्रूनिंग कब करनी है? फरवरी मंथ में। अभी आप Plantss को ऐसा का ऐसा रहने दें, बस सबसे ज़्यादा फोकस आपको उसके पानी देने पर करना है, यानी धूप की रिक्वायरमेंट नहीं होगी कोई भी, क्योंकि जब पत्तियां ही नहीं होंगी तो plant फोटोसिंथेसिस नहीं करेगा, फूड नहीं बनाएगा। वो फूड स्टोर जो उसका होगा, पहले से जो स्टोर कर रखा होगा उसने, वही उसी से ही काम चल जाएगा। और जब फरवरी मंथ आएगा तब Plantss में ग्रोथ स्टार्ट होगी। इसीलिए धूप की रिक्वायरमेंट नहीं है, खाद देने की कोई ज़रूरत नहीं है, कटिंग की अभी कोई ज़रूरत नहीं है, फरवरी में करना है आपको ये सभी काम, बस आपको पानी देने पर फोकस रखना है। ये जो खास तौर से अलामांडा की हमने आपको तीन वैरायटी दिखाई थी, अगर आपने लास्ट वीडियो चेक की होगी तो, नहीं चेक की है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी, ज़रूर चेक कीजिए। तो जो अलमांडा Plant होता है, अगर आप बहुत ज़्यादा पानी इसमें देंगे तो इसकी टहनियाँ गलने लगेंगी, जो कि आपको स्टार्टिंग से नहीं दिखाई देगा। लेकिन अगर मिट्टी में बहुत ज़्यादा पानी हो गया तो इसकी टहनियाँ धीरे धीरे काली हो जाती हैं। और ये हमारा खुद का एक्सपीरियंस भी रहा है, जो कि हमने आपसे एक बार शेयर भी किया था, क्योंकि तब ग्रोइंग सीजन स्टार्ट हो गया था तो जो नई पत्तियां आई थी वो भी पीली आई थी। और पीली पत्तियां आने का मतलब है, या उसमें हरापन कम हो उसमें पीलापन ज़्यादा हो, तो इसका मतलब है कि मिट्टी में ज़्यादा नमी है। इसीलिए हम बार बार कहेंगे जब ग्रोइंग सीजन नहीं होता है तो उसमें आपको पानी का भी ध्यान रखना है, कम से कम पानी देना है। मिट्टी में सर्दियों में बहुत देर से नमी उड़ पाती है, क्योंकि सूरज हर रोज़ नहीं निकलता है, सूरज की किरण नहीं पड़ती है, इसीलिए पानी जो है, नमी जो है मिट्टी में, वो एवापोरेट नहीं हो पाती है। और जब एवापोरेशन नहीं होगा, यानी वाष्पीकरण नहीं होगा नमी का, तो वो मिट्टी लगातार नमी जो है वो मिट्टी में लगातार बनी रहेगी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अभी अलामांडा वाइन को भी आपको कट नहीं करना है, जो श्रब है उनको भी कट नहीं करना है, ऐसा का ऐसा रहने देना है। पत्तियां इस पर अभी हमने हटा दी थी, इसीलिए आपको नहीं दिखाई दे रही हैं। फिर भी अगर आप ध्यान से देखें तो एक दो पत्तियां आपको पीछे की तरफ से इसमें पीली दिखाई दे रही होंगी। वो इसी वजह से क्योंकि अब ये ग्रोथ बंद कर रहा है और इसका लास्ट टाइम है ये फ्लावरिंग का, धीरे धीरे इस पर सारे फ्लावर्स खत्म हो जाएंगे। यही काम हिबिस्कस में होगा, यही काम अपराजिता में होगा, यही काम अलामांडा या इन जैसे जितने भी प्लांट्स हैं। हर श्रृंगार यानी शिवली में भी ऐसे ही होगा। अब बीज बनने का समय है। बहुत से लोग इस समय क्या कर रहे हैं, गुड़हल की प्रूनिंग कर दे रहे हैं। बहुत से अच्छे गार्डनर्स जो इसके बारे में जानते हैं वो भी ये सिखा रहे हैं कि अभी आप plant को प्रून कर दीजिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। plant को आप ऐसा का ऐसा रहने दीजिए, कोई परेशानी की बात नहीं है, आपका plant खराब नहीं होगा। उनको आप चाहें अगर आपके गार्डन की शोभा वो बेकार कर रहे हैं, सूखे पौधे जिन पर पत्तियां नहीं हैं, तो उनको आप पीछे की तरफ गार्डन में रख दीजिए और आगे की तरफ सीजनल प्लांट्स यानी कि जो फ्लावरिंग टाइम है जिनका, उनको रखिए। कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा। Thank you.